आगरा में कानहा की नगरी मतूरा में ब्रिजवासी होली के पर्वो को विशेश तरीके से मनाते हैं उसी प्रकार आगरा जिले के जगनेर के गाउ सरेदी के नागरिक भी मनाते हैं किद्वन्ती के अनुसारधारा उज्जेन नगरी से आई बाबा लाखन सिंग ने करीब साथ सो वर्ष पूर्वा सरेदी को बसाया था होली की पडवा वाले दिन सुबह गाउ के लोग रंग गुलाल दूल की होली खेलने के बाद अपने अपने घरों में जाकर नहादोकर तैयार हो जाते हैं जिसके बाद गाउ का नठ धोल नगाडों से दयोडी पिटता हुआ संपूर्ण गाउ की परिक्रमा लगाते हुए चक्कर लगाता है उसके पीछे पीछे गाउ के युवा लोग लगोती बांध कर एकत्रित होते हुए जुड़ते चले जाते हैं जो गाउ के बीच में जाकर अचलम बाबा के दर्बार में एकत्रित हो जाते हैं अचलम बाबा के दर्बार के पास बने एक गेट में दो गुटों में बढ़ जाते हैं और दोनों गूट शक्ति प्रदर्शन के माध्यम से एक विशेश प्रकार के खेल जूके द्वारा तीन बार उस गेट के नीचे से निकल कर दूसरी तरफ जाने की कोशिश करते हैं इस प्रकार ये अनोका खेल तीन बार होता है जिसमें गूट को विजई होने के लिए दो बार गेट में से निकलना होता है इस खेल को देखने के लिए गाओ के लोगों के अलावा आसपास के गाओ के नागरिक भी पहुचते हैं नीचे दरबार की प्रत्योगिता में भाग ले रहे पहलवानों के उपर मंच पर बैठे नागरिक उत्सा वर्दन के लिए पानी की वर्षा करते हैं जिसे बाबा अचलम का आशिरवाद माना जाता है